अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मेरा नाम ताबिश है और आप देख रहे हैं मेरी ये video on Desi crypto Guru. मैं आज आपको ना बड़ा सिंपल सा एक जो ट्रिक बताने लगा हूँ कि आपने अगर पंद्रह मिनट या छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर अगर कोई ट्रेड करनी है आपने, जो कि <clears throat> कभी कभी आप Intra Day Trading जिसे बोलते हैं, तो क्रिप्टो के अंदर एक बड़ी मज़े की बात यह है कि आप ना उसके अंदर क्रिप्टो में क्रिप्टो बबल्स एक वेबसाइट है, you can use it very good, you can try it, it's really really fun website actually. So here it is. तो <clears throat> इसको मैं यूज़ इसलिए करता हूँ कि आपके मेरे पास ना एक सेकंड स्क्रीन के ऊपर ये हर वक्त खुली होती है, depending on which type of trade I am doing. अगर मैं जैसे अभी बैठ के Intra Day Trading करूँगा थोड़ी सी, तो मैंने इसको ना नॉर्मली एक मिनट या पाँच मिनट के ऊपर रखा होता, या इसको ए, आपने पंद्रह मिनट में भी रख लेना। ओवरली भी देख सकते हैं आप, तो आपको नज़र आ रहा है कि ओवरली सारी की सारी क्रिप्टो इस वक्त पंप हुई है। एवेक्स तीन परसेंट गया ऊपर, फैंटम तीन परसेंट गया। एक और मज़े का ट्रिक ये है कि यहाँ पर जाके आप नीचे देख सकते हैं कि एक एक ओवर में सबसे ज़्यादा कौन सा कॉइन पंप हुआ है, तो ब्लर हुआ है। Which means अगर आपने अब कोई रिट्रेसमेंट के ऊपर शॉर्ट शॉर्ट पोजीशन लेनी है तो यहाँ से ब्लर ब्लर के ऊपर सबसे ज़्यादा इजी है शॉर्ट पोजीशन लेना। वो अच्छा, वो उसमें आपने क्या करना होता है जाके कि आप Bitcoin का चार्ट देखते हैं तो <clears throat> आपको नज़र आ जाता है ओके बीटीसी आपका पंद्रह मिनट के अंदर कहाँ पर है, तो आपको नज़र आ रहा है कि okay BTC RSI जो सी है वो बिल्कुल टॉप पे गई हुई है, तो it can be a it can be a some retracement from here. अब depend on is lot of technical analysis you do, but आपको एक सिंपल आइडिया हो जाता है। फिर आप कहते हैं ओके मैंने कौन सा ज़्यादा कॉइन सबसे ज़्यादा ब्लर वो हुआ है, पंप हुआ, वो ब्लर हुआ है। ठीक है जी, ब्लर को जाके देखते हैं तो ब्लर में हमने अगर उसकी चार्ट को ले लिया हमने, कोई सा भी ले लेते हैं, तो look at this how it is pumping, it's going really really up. So idea is that कि if you want to short on a short term, so then you go on a five minutes chart और even you go on a one minute chart अपना सेटअप देखने के लिए। तो <clears throat> it can be very good short short जितना छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर आप ट्रेड करते हो उतना छोटा आपका प्रॉफिट होता है। तो it can be very good. आप बेसिकली कर क्या रहे हैं कि आपकी यहाँ से ये वाला लेवल जो सा था, ये वाला लेवल ब्लर ने ब्रेक किया है, तो Blur now come back to test this level, which means you can start shorting from here and you can book your profits here. ये you can do it on a smaller time frame, तीन मिनट पाँच मिनट और पंद्रह मिनट के चार्ट पे। लेकिन उसमें बहुत जल्दी आइडेंटिफाई करने के लिए आपने अगर कोई चीज़ देखनी है ना, तो उसमें बड़ा अच्छा ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है ये क्रिप्टो बबल्स की। इसमें आप जाके देख सकते हो कि आज सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ पंप हुई है। सुई बहुत ज़्यादा पंप है, एच एन टी बहुत ज़्यादा ऊपर गया है, एस सी आई बहुत ज़्यादा थर्टी थ्री परसेंट ऊपर गया है। फिर आप कहते हैं कि यार लास्ट वन ओवर में क्या सिचुएशन रही है, मार्केट पंप हो रही है लास्ट वन ओवर में भी, ठीक है। इसी तरह लास्ट पंद्रह मिनट में क्या आप देखें कि वन आवर में एस सी आई जो चीज़ सबसे ज़्यादा पंप हो रही होती है उसके ऊपर लोग ना प्रॉफिट भी ज़्यादा बुक करते हैं, विच मीन्स कि उसकी सेलिंग ज़्यादा होती है। जब आप उसको शॉर्ट करेंगे छोटे टाइम फ्रेम में तो आपको बहुत जल्दी रिजल्ट्स मिल सकते हैं। और क्रिप्टो बबल आप यूज़ कर सकते हैं टू आइडेंटिफाई के कौन से कॉइन जो उनसे हैं पिछले पंद्रह मिनट में सबसे ज़्यादा पंप हुए हैं, ताकि आप उस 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 पर जाके अपना सेटअप बना सकें to short that market. Similar thing for long position also, ठीक है। तो I hope कि आपको क्रिप्टो बबल का यहाँ पर कोई फ़ायदा नज़र आया होगा, इसलिए मैंने हर वक्त अपने पास यहाँ पर वो डेली लगाए होते हैं मेरी हर वीडियो के अंदर। अपना बहुत ख्याल रखें, खुश रहें, मेरे लिए दुआ कर दें, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल के ऊपर आपको फ्री ट्रेडिंग कोर्स मिल जाएगा। अगर आपको आपने कभी ट्रेडिंग नहीं की, कुछ भी नहीं आपको पता, तो आप वो दो ढाई घंटे का ट्रेडिंग कोर्स करके आपको ये समझ आ जाएगी कि मैं जो बातें कह रहा हूँ वो हैं क्या। और अब मैं प्लान कर रहा हूँ, वो ट्रेडिंग कोर्स मैंने बनाया था बेसिकली शेयर्स के ऊपर ट्रेड करने के लिए। अब मैं प्लान कर रहा हूँ कि एक स्पेसिफिक सिंपल सा ट्रेडिंग कोर्स कोर्स बनाऊँ आपके लिए to trade in crypto, because this is very volatile market. तो आपने इस पर जो उनसे स्टॉप लॉसेज हैं और इसके ऊपर जो टेक्निकल एनालिसिस है वो थोड़ा सा डिफरेंट है वो नॉर्मल ट्रेडिशनल मार्केट और स्विंग ट्रेड से। अपना बहुत ख्याल रखें, मेरे लिए दुआ कर दें। अल्लाह हाफिज़।